नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, ये Geography का मास्टर वीडियो है, सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 30 प्रश्न इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं। वीडियो बहुत ही खास है उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो सिलेक्शन चाहते हैं। आपकी तैयारी जज करने का सबसे आसान तरीका है 30 में से 50% स्कोर गेन करना। अगर 50% स्कोर गेन कर पाते हो तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, नहीं तो पंचवर्षीय योजना आप पर लागू होने वाली है। सबसे पहला प्रश्न शुरू करते हैं, वीडियो अंत तक देखिएगा, बताइएगा जरूर कितना स्कोर आपने गेन किया। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा एरेटोस्थनीज को भूगोल का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, भूगोल के लिए ज्योग्राफिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो भूगोल के लिए ज्योग्राफिका शब्द का प्रयोग सबसे पहले एरेटोस्थनीज ने किया था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। एरेटोस्थनीज ने ही भूगोल के लिए ज्योग्राफिका शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। मानव भूगोल का पिता निम्न में से किसे कहा जाता है? मानव भूगोल का पिता निम्न में से किसे कहा जाता है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? तो मानव भूगोल का पिता कार्ल रिटर को कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भूगोल को मानव परिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विज्ञान कौन है? भूगोल को मानव परिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? H H Barrows, option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। भूगोल को मानव परिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाले विद्वान का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भू आकृतिक विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है? भू आकृतिक विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पैशल वैज्ञानिक को, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। पैशल को भू आकृतिक विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, ऐसा किसने कहा था? भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, ऐसा किसने कहा था? तो राइट आंसर हो जाएगा वॉरेनियस ने ऐसा कहा था कि भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सौर मंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को जाता है? सौर मंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को जाता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा कॉपरनिकस को सौर मंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहते हैं? तो सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंडों को ग्रह कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंडों को ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भूगोल भूतल का अध्ययन है ऐसा किसने कहा था? भूगोल भूतल का अध्ययन है ऐसा किसने कहा था? तो कांट नाम के विद्वान ने यह बात कही थी कि भूगोल भूतल का अध्ययन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, यूरोपवासी किस ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? यूरोपवासी किस ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते थे? तो यूरोपवासी शुक्र ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते थे। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे छोटे आकाशीय पिंडों को क्या कहा जाता है? तो किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे छोटे आकाशीय पिंडों को उपग्रह कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा उपग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ग्रहों की गति का नियम प्रतिपादित किसने किया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ग्रहों की गति का नियम प्रतिपादित केपलर ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। केपलर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है? राइट आंसर क्या है? तो नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य जो है 21 जून को दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य 21 जून को दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सौर मंडल की खोज किसने की थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सौर मंडल को पृथ्वी के, सौर मंडल को सभी पृथ्वीवासियों के सामने समक्ष प्रस्तुत किसने किया था? कॉपरनिकस ने किया था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो कॉपरनिकस को सौर मंडल का खोजकर्ता जाना जाता है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सौर मंडल का जन्मदाता सूर्य ग्रह को कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा सूर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को क्या कहा जाता है? तो एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को अपसौर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, अपसौर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से न्यूनतम दूरी को उपसौर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, उपसौर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल स्थित हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अंतरिक्ष में कुल 89 तारामंडल हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अंतरिक्ष में कुल 89 तारामंडल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पार्थिव ग्रहों की संख्या कितनी है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? पार्थिव ग्रहों की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा सौर मंडल में चार पार्थिव ग्रह हैं। राइट आंसर हो जाएगा सौर मंडल में चार पार्थिव ग्रह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा किसे कहते हैं? ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा किसे कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा अभिनव तारा ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा अभिनव तारा ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक तारा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें से सूर्य जो है एक तारे की कैटेगरी में आता है, राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य ग्रह नहीं है, सूर्य एक तारा है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आठ दशमलव तीन, यहां पर ऑप्शन आठ के आसपास होगा, आठ मिनट सोलह सेकेंड, आठ मिनट बीस सेकेंड ऑप्शन रहता है। यहां पर आठ मिनट के ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में लगभग लगभग आठ दशमलव तीन यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, सूर्य से सबसे दूर इनमें से कौन सा ग्रह है? क्या उत्तर हो जाएगा? सूर्य से सबसे दूर इनमें से कौन सा ग्रह है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वरुण ग्रह सूर्य से सबसे दूर है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, वरुण ग्रह सूर्य से सबसे दूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए राइट आंसर? कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा बुध ग्रह सूर्य के सबसे निकट है और ये अट्ठासी दिनों में सूर्य की परिक्रमा लगा देता है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती हैं? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती हैं? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा बुध ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती हैं। राइट आंसर हो जाएगा बुध ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती हैं। बुध जो है सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो मैंने आपको बताया बुध ग्रह अट्ठासी दिन में सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? बुध ग्रह सूर्य का एक चक्कर लगाने में अट्ठासी दिन का समय लेता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सौर मंडल का अत्यधिक तीव्र ग्रह, सौरमंडल का अत्यधिक तीव्र ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बुध ग्रह सौरमंडल का तीव्र ग्रह है। अब अट्ठासी दिनों में पूरी परिक्रमा कर लेता है तो तीव्र ग्रह कहलाएगा। राइट आंसर हो जाएगा बुध ग्रह जो है सौरमंडल का अधिकतम तीव्र ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पृथ्वी की बहन कहलाने वाला ग्रह यहां पर है ऑप्शन नंबर बी, शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वे दो ग्रह जिनके कोई उपग्रह नहीं है उनका नाम क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वे दो ग्रह जिनके कोई उपग्रह नहीं है, ऑप्शन नंबर शुक्र ग्रह और बुध ग्रह है। राइट आंसर है बी ऑप्शन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह को शाम का तारा और भोर का तारा भी कहते हैं? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? कौन सा ग्रह शाम का तारा भोर का तारा कहलाता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा शुक्र ग्रह शाम का तारा और भोर का तारा कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन ऑन करके वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको आगे वाली क्लासेस के नोटिफिकेशंस मिले। इससे पहले वाले वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और वीडियो लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना कुछ सीखा और वीडियो में आपने क्या स्कोर गेन किया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।